इस सेक्टर में कई और स्टार्ट अप से, इसलिए मैंने सोचा कि एक युवा स्टार्ट अप फाउंडर से भी चर्टा की जाए, जो इस शेतर में बहत्री इन काम कर रहे हैं। नमस्कार, मेरा नाम रिशब मलोत्रा है और मैं बैंगलोर का रहने वाला हूँ। मुझे ये जानकर बहुत खुशी हुई कि मन की बात में फिटनिस पर चर्चा हो रही है। मैं खुद फिटनिस की दुनिया से बिलॉंग करता हूँ और बैंगलोर में हमारा एक स्टार्ट अप है जिसका नाम है तगड़ा रहो। हमारा स्टार्ट अप भारत के पारंपरिक व्यायाम को आगे लाने के लिए बनाया गया है। भारत के पारंपरिक व्यायाम में एक बहुती अद्भूद व्यायाम है जो है गड़ा व्यायाम और हमारा पूरा फोकस गड़ा और मुगदर व्यायाम पर ही है। लोगों को जानकर आश्चर्य होता है कि आप गदा से सारी ट्रेइनिक कैसे कर लेते हैं मैं ये बताना चाहूंगा कि गदा व्यायाम हजारों साल पुराना व्यायाम है और ये हजारों सालों से भारत में चलता आ रहा है आपने इसे छोटे बड़े अखाडों में देखा होगा और हमारे स्टार्टप के माध्यम से हम इसे एक आधूनिक फॉर्म में वापस लेके आए हैं हमें पूरे देश से बहुत प्यार मिला है, बहुत अच्छा रिस्पॉंस मिला है मन की बात के माध्यम से मैं ये बताना चाहूँगा कि इसके इलावा भी भारत में बहुत से ऐसे प्राचीन व्यायाम हैं हेल्थ और फिटनेस से रिलेटेड विधी हैं जो हमें अपनानी चाहिए और दुनिया में आगे भी सिखानी चाहिए मैं फिटनेस की दुनिया से हूँ तो आपको एक पर्सनल टिप देना चाहूँगा गदा व्यायाम से आप अपना बल अपनी ताकत अपना पॉस्चर और अपनी ब्रीधिंग को भी ठीक कर सकते हैं तो गदा व्यायाम को अपनाएं और इसे आगे बढ़ाएं चैहिंद साथियों हर किसे ने अपने विचार रखे हैं लेकिन सप्पा एक ही मंत रहें हेल्दी रहें फिट रहें 2024 की सुरुवात करने के लिए आपके पास अपनी फिट्नेस से बड़ा संकल्प और क्या होगा मेरे परिवार जनों कुछ दिन पहले काशी में एक एक्सपरिमेंट हुआ था जीसे मैं मन की बात के सोताओं को जरूर बताना चाहता हूँ आप जानते हैं कि काशी तमिल संगमम में हिस्ता लेने के लिए हजारों लोग तमिल नारू से काशी पहुँचे थे वहाँ मैंने उन लोगों से समवात के लिए आर्टिफिशल इंटलिजेंस AI टूल भाशनिय का सारवजनिक रूप से पहली बार उप्योग किया मैं मंच से हिंदी में संबोधन कर रहा था लेकिन AI टूल भाशनि की वज़े से वहाँ मौझूद तमिल नारू के लोगों को मेरा वही संबोधन उसी समय तमिल भाशा में सुनाई दे रहा था काशी तमिल संगमम में आये लोग इस प्रवोग से बहुत उत्सा ही दिखें वो दिन दूर नहीं जब किसी एक भाशा में संबोधन हुआ करेगा और जनता रियल टाइम में उसी भाशन को अपनी भाशा में सुना करेगी ऐसा ही फिल्मों के साथ भी होगा जब जनता सिनेवा हौल में AI की मदद से रियल टाइम ट्रांस्वेशन सुना करेगी आप अंदाज लगा सकते हैं कि जब ये टेक्नोलोजी हमारे स्कूलों हमारे अस्पतालों हमारी अदालतों में व्यापक रूप से इस्तिमाल होने लगेगी तो कितना बड़ा परिवर्तन आएगा मैं आज की युवापीडी से आगरह करूंगा कि रियल ट्राइम ट्रांस्वेशन से जुड़े AI टूल्स को और एक्स्प्रोर करें उन्हें 100% फूल प्रूप बनाएं साथियों बदलते हुए समय में हमें अपनी भाषाएं बचानी भी हैं और उनका संवर्धन भी करना है अब मैं आपको जारखन के एक आदिवासी गाउं के बारे में बताना चाहता हूँ इस गाउं ने अपने बच्चों को मात्रू भाषा में सिक्षा देने के लिए एक अनूठी पहल की है मंगलो गाउं में बच्चों को कुडुक भाषा में सिक्षा दी जा रही है इसकूल का नाम है कार्तिक उराउं आदिवासी कुडुक स्कूल इस school में 300 आदिवासी बच्चे पढ़ते हैं कुडुक भाषा उराओं आदिवासी समुदाई की मात्रु भाषा है कुडुक भाषा की अपनी लिपी भी है जिसे तोलंग सी की नाम से जाना जाता है ये भाषा दीरे दीरे विलुप्त होती जा रही थी जिसे बचाने के लिए इस समुदाई ने अपनी भाषा में बच्चों को सिक्षा देने का फैस्खला किया है इस school को शुरू करने वाले अर्विन उराओं कहते हैं कि आदिवासी बच्चों को अंग्रेजी भाषा में दिक्कत आती थी इसलिए उन्होंने गाओं के बच्चों को अपनी मात्रू भाषा में बढ़ाना शुरू कर दिया उनके इस प्रयास से बहतर प्रणाम मिलने लगे तो गाओं वाले भी उनके साथ जुड़ गए अपनी भाषा में पढ़ाई की वज़त से बच्चों के सिखने की गति भी तेज हो गई है हमारे देश में कई बच्चे भाषा की मुश्किलों की वज़त से पढ़ाई बीच में ही छोड़ देते थे ऐसी परेशानियों को दूर करने में नई राष्टिय शिक्षा नीती से भी मदद मिल रही है हमारा प्रयास है कि भाषा किसी भी बच्चे की शिक्षा और प्रगति में बाधा नहीं बननी चाहिए साथियों हमारी भारत भूमी को हर कालखंड में देश की बिलक्षन बेटियों ने गवरों से भर दिया है सावित्रिबाई फुले जी और रानी वेलू नाचियार जी देश की ऐसी ही दो विभूतिया है उनका व्यक्तित्व ऐसे प्रकास तंब की तरह है जो हर यूग में नारी श्रत्ति को आगे भढ़ाने का मार्ग दिखाता रहेगा आज से कुछी दिनों बाद तीन जनवरी को हम सभी इन दोनों की जन्मेजेंती मनाएंगे सावित्रिबाई फुले जी का नाम आते ही सबसे पहले शिक्षा और समाज सुधार के ख्षेत्र में उनका योगदान हमारे सामने आता है वे हमेशा महिलाओं और वन्चीतों की शिक्षा के लिए जोड़दार तरीके से आवाज उठाती रही वे अपने समय से बहुत आगे थी और उन गलत प्रथाओं के विरोध में हमेशा मुखर रही शिक्षा से समाज के ससक्ति करन पर उनका गहरा विश्वास था मात्मा भुले जी के साथ मिलकर उन्होंने बेटियों के लिए कई स्कूल शुरू किये उनकी कविताएं लोगों में जागरुकता बढ़ाने और आत्मे स्वास भरने वाली होती थी लोगों से हमेशा उनका यह आगर रहा कि वे जरूरत में एक दूसरे की मदद करें और प्रकृति के साथ भी समरस्ता से रहें प्रकृति कितनी दायालू थी इसे शब्दों में नहीं समेटा जा सकता जब महराष्टर में अकाल पड़ा तो सावित्री भाईव और महात्मा फुले ने जरूरत मंदों की मदद के लिए अपने घरों के दरवाजे खूल दिये सामाजे ग्न्याई का ऐसा उधारण विरले ही देखने को मिलता है जब भापलेक का भाई व्याप्त था तो उन्होंने खुद को लोगों की स्यवा में जोंक दिया इस दोरान वे खुद इस बीमारी की चपेट में आ गई मानवता को समर्पित उनका जीवन आज भी हम सभी को प्रेरीत कर रहा है